घग्गर, मारकंडा और सरस्वती नदियों को स्वच्छ रखने के लिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने दूषित करने वाले इंडस्ट्री के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन जस्टिस प्रीतम पाल सिंह ने बताया है कि हरियाणा में 24, पंजाब में 19, हिमाचल प्रदेश में 7 और चंडीगढ़ में 5 इंडस्ट्री के सैंपल फेल पाए गए हैं और अधिकारियों को उन इंडस्ट्री के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के लिए निर्देश भी दिए गए हैं। और इसके साथ ही जस्टिस प्रीतम पाल सिंह ने अधिकारियों को चेतावनी दी है कि जो अधिकारी अपनी जिम्मेदारी को अच्छी तरह से नहीं निभाएगा उसको बख्शा नहीं जाएगा और उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की ओर से हरियाणा, पंजाब, हिमाचल और चंडीगढ़ की अगर बात की जाए तो अधिकारियों की बैठक बुलाई गई और अधिकारियों को क्या दिशा निर्देश दिए गए हैं इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने national green tribunal executive committee के चेयरमैन जस्टिस प्रीतम पाल सिंह से।
घग्गर, मारकंडा, सरस्वती नदियों को दूषित करने वालों के खिलाफ नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। आज इस मामले को लेकर बैठक हुई। बैठक में क्या निर्देश दिए गए, इस समय मेरे साथ हैं national green tribunal executive committee के चेयरमैन जस्टिस प्रीतम पाल सिंह, इनसे जानते हैं। जी
हाँ, इसमें हमने आज चारों स्टेटों के नोडल ऑफिसर्स को बुलाया और उनसे जो हमने डायरेक्शन दी थी उसके ऊपर क्या कार्रवाई हुई है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा ये बताना चाहता हूँ कि हमने पंजाब ने इसमें अड़तीस सैंपल लिए हैं, थर्टी एट जो घग्गर में उनके जो ड्रेनेज और ट्रिब्यूटरीज जो गंदा पानी लेके आती हैं उनके हमने उस जगह से थर्टी एट सैंपल पानी के लिए गए और थर्टी एट में से नाइनटीन, उन्नीस सैंपल फेल हुए हैं, उन्नीस सैंपल पास हुए हैं जो उसकी कंप्लायंस पूरी करते हैं। तो उस सिलसिले में हमने उनके जो उन्नीस लोगों के जो उन्नीस इंडस्ट्रीज़ ऐसी पाई गई कि वो एफ्लुएंट डिस्चार्ज जो पानी छोड़ती हैं, वो वाटर पोल्यूटिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, उनके खिलाफ सख्त ऑर्डर करने के आदेश दिए हैं, जिसके तहत वो उनको प्रोसिक्यूट भी करेंगे, उनके चालान भी होंगे और उन इंडस्ट्रीज़ को हम क्लोज करने के नोटिस भी इशू कर दिए हैं। इसी तरह से हरियाणा के तिरेपन सैंपल लिए हैं, जो तिरेपन इंडस्ट्रीज थी उनमें से उनतीस के जो सैंपल हैं वो उनकी कंप्लायंस ठीक थी और चौबीस इंडस्ट्रीज़ की कंप्लायंस पूरी नहीं थी, उनका भी उनमें से हमने चार पांच Factory तो एकदम उनको क्लोज कर दिया और बाकियों के खिलाफ प्रोसिक्यूट करने के आदेश जारी कर दिए हैं। दूसरा, चंडीगढ़ की एक सौ उनतीस सैंपल लिए गए हैं, एक सौ उनतीस कुल टोटल Factory पाँच सौ पचहत्तर हैं, उनमें से एक सौ उनतीस की चेकिंग की गई 125 ठीक पाए गए और पाँच इंडस्ट्रीज़ की पॉल्यूशन उनके अंदर मिला वाटर के, उनके भी हमने प्रोसिक्यूशन के ऑर्डर कर दिए। दूसरा, हिमाचल प्रदेश के अंदर टोटल 142 इंडस्ट्रीज़ की चेकिंग की गई, जिसमें उनके 135 जो इंडस्ट्रीज़ थी उनके सैंपल पास हो गए पानी के, और जो सात इंडस्ट्रीज़ थी वो उनको फेल हो गए, उनको हमने पावर डिस्कनेक्ट कर दी उनकी इमीडिएटली जो इलेक्ट्रिक कनेक्शन थे, और उनको प्रोसिक्यूट करने के आदेश दिए।
सर, जो नदियों को स्वच्छ रखने के लिए आपने अधिकारियों को क्या निर्देश दिए हैं?
उसमें देखिए, इसके लिए मैंने सारा विजिट किया है हिमाचल से लेकर लास्ट पंजाब के लास्ट पॉइंट तक। कल भी मैं सरदूलगढ़, जो यहाँ से कोई पौने तीन सौ किलोमीटर है, उस पॉइंट पर पहुँचा। वहाँ अपेरेंटली विद नेकेड आई ये पॉसिबल था देखने के लिए कि वहाँ ब्लैक पानी जो पटियाला नदी का इंडस्ट्रीज लगी हुई हैं, कुछ हरियाणा की हैं, वो मेरे को बताया गया वहाँ के जो नज़दीक के लोग थे, सिविल सोसाइटी के लोगों को उनसे इंक्वायरी की गई, उन्होंने बताया कि वहाँ के इंडस्ट्री लिस्ट जो है वो रात को वो बिना ट्रीटमेंट किए, उन्होंने ट्रीटमेंट प्लांट लगाए हुए हैं लेकिन वो ऑपरेशन में नहीं है, वो चलते नहीं, अगर चलाएं तो बिजली फूकती है उसमें, उसके ऊपर खर्चा बहुत आता है, वो पानी इकट्ठा कर लेते हैं और रात को छोड़ देते हैं। उन्होंने बताया कि जी रात को वहाँ इतनी स्मेल आती है कि वो सो नहीं सकते लोग जो उसके पास इलाके में रहते हैं, तो उसका बिल्कुल काला पानी था। कल हमने पांच सैंपल वहाँ से लिए हैं और अब वो पांच सैंपल का रिजल्ट आने पर उसमें सख्त कार्रवाई करेंगे। और अब मुझे उम्मीद है कि कुछ पॉल्यूशन बोर्ड के लोग कोई इसमें पूरी दिलचस्पी से और जिम्मेवारी से काम नहीं कर रहे थे, लेकिन अब उनको पूरा हमने अलर्ट कर दिया और उम्मीद है कि वो इसमें रिजल्ट हमें दिखाएंगे, और जो नहीं दिखाएगा हम उसके खिलाफ बड़ी पावर्स हैं एक्ट के अंदर उनको रिस्पॉन्सिबल, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करके उनके खिलाफ भी एक्शन लेंगे जो ऑफिसर्स ठीक से अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहे। ऐसा हमारे नोटिस में कई केस आए हैं जो इंडस्ट्रियलिस्ट से मिले हुए हैं और उनसे मिलकर उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहे।
Pritampal Singh, solid waste management को लेकर आपको हरियाणा पंजाब की जिम्मेदारी दी गई है, उसके लिए आपने क्या एक्शन प्लान तैयार किया है?
सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो है पंजाब हरियाणा का, इसकी हम हमने हरियाणा के जो ऑफिसर्स हैं उनकी मीटिंग 11 तारीख को थी और पंजाब की 13 तारीख को मीटिंग की है, जिसमें उनके एनवायरनमेंट सेक्रेटरी, अर्बन डेवलपमेंट के सेक्रेटरी, लोकल बॉडीज़ के सेक्रेटरी और हेल्थ सेक्रेटरी, इन चार जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर थे और उनका डिपार्टमेंट के डायरेक्टर और दूसरे ऑफिसर्स भी थे, तो उन्होंने एक्शन प्लान ऑलरेडी तैयार कर चुके हैं इसका और उस पर बड़ा वार फुटिंग पर वो काम कर रहे हैं। हरियाणा के अंदर दो मॉडल सिटीज़ करनाल और फरीदाबाद उन्होंने इस बारे में सिलेक्ट किए हैं कि यहाँ एक मॉडल पेश करेंगे कि ताकि दूसरे डिस्ट्रिक्टों के लोग भी आके देखें कि किस तरह से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का वो घर घर में एक अलग उनकी वो सेग्रीगेट करने के लिए उसको वहीं एट सोर्स उसका कि जिसमें एक वेट सॉलिड वेस्ट जाएगा, एक एक में सूखा जाएगा, उसको अलग कलेक्शन होगी, उसकी अलग कलेक्शन होगी और उनका उसके उन्होंने बड़े एक हाई लेवल पर एक इसकी प्रोजेक्ट बनाया गया है कि जो गिला सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट होगा उसकी खाद बनेगी, जो दूसरा है मैनेजमेंट उससे वो बिजली जनरेट करने का भी एक स्कीम है, उसको बड़ी एक फॉरेन कंपनी से उन्होंने कंटेक्ट किया है, तो उसका और उसके ये कितनी दूर शहर से डंप करना चाहिए ताकि उसकी कोई स्मेल ना आए, और उसकी एक इन्होंने एक लंबी बहुत एक लॉन्ग टर्म प्लान इसके लिए गवर्नमेंट ने बनाया है। मैं समझता हूँ कि अगर वो हमारी प्लान पूरी एग्जीक्यूट हो जाती है तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ये जो सड़कों पर शहरों में और ओपनली जो म्यूनसिपल कमेटीज़ के शहरों में जहाँ अर्बन एरिया में देखने को मिलता है, ये बहुत जल्दी हम कुछ ही महीनों में इस पर कंट्रोल करेंगे। मैं सारे डिस्ट्रिक्ट्स में भी विजिट करूँगा। एक प्रिंसिपल दिया है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कि पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल, कि जो वातावरण को दूषित करता है, जो गंध फैलाता है, उसके ऊपर डैमेजेस और एनवायरमेंटल कंपनसेशन इम्पोज किया जाए ताकि लोगों के डेटरेंट इफेक्ट भी हो, अवेकनिंग भी करो, साथ साथ जागृति भी करो और उनके कानूनी कार्रवाई भी करो। हमें उम्मीद है कि एक हम बहुत जल्दी रिजल्ट इस पर दिखाएंगे और जहां रिजल्ट कोई लगा कि कुछ काम ठीक नहीं हो रहा तो वहाँ ये समझा जाएगा कि वहाँ के ऑफिसर जो हैं वो जो पॉल्यूटर्स हैं, वायलेटर्स हैं, उनके साथ मिले हुए हैं और उस बारे में भी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि उनकी रिपोर्ट की जाए और ताकि उन ऑफिसर्स को और हेड ऑफ the department को भी रिस्पॉन्सिबल होल्ड किया जाए और उनके ऊपर भी एक पेनल्टी इम्पोज की जाए ताकि वो अपनी ड्यूटी को ठीक से निभाएं। ऐसा हमने प्लान तैयार किया है।
ये थे मेरे साथ national green tribunal executive committee के चेयरमैन जस्टिस प्रीतम पाल। इन्होंने कहा है कि घग्गर, मारकंडा और सरस्वती नदियों को दूषित करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, Total TV, चंडीगढ़।